हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में दोस्तों मैं आप लोगों को signal Private messenger एप्लीकेशन के बारे में बताने वाला हूं कि दोस्तों कैसे आप इसे यूज करोगे और क्या-क्या इसकी खूबियां हैं। दोस्तों सबसे पहले मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं कि दोस्तों ये सिग्नल एप्लीकेशन जो है दुनिया का सबसे पहला सेफ और सिक्योर Private messenger एप्लीकेशन है। दोस्तों अगर आप इस एप्लीकेशन को यूज करते हो तो दोस्तों आपकी किसी भी तरह की पर्सनल इंफॉर्मेशन को कहीं पे भी शेयर नहीं करेगा और दोस्तों ना ही किसी तरह की स्टोरेज जो है क्लाउड पे सेव करेगा। दोस्तों ये एप्लीकेशन पूरी दुनिया के अंदर काफी तेजी से पॉपुलर हो रहा है और दोस्तों हम लोग इस वीडियो में जानेंगे हम लोग कैसे इसे यूज करेंगे और जो सारी इसकी खूबियां है दोस्तों मैं आप लोगों को एक एक करके इस वीडियो में बताने वाला हूं। इस एप्लीकेशन के अंदर दोस्तों आपको ऑडियो कॉल, वीडियो कॉल, आपको चैटिंग सारे ऑप्शन मिल जाते हैं। दोस्तों आप यहाँ पे जो भी चैटिंग करते हो एंड टू एंड इनक्रिप्टेड होते हैं। तो चलिए दोस्तों अगर आप लोग इंटरेस्टेड हो, जानना चाहते हो कैसे इसे यूज करते हैं तो फटाफट से मैं आप लोगों को मोबाइल फोन की स्क्रीन पर लेके चलता हूँ और आपको बताता हूँ कैसे इसे यूज करोगे।
दोस्तों जैसा कि आप लोग देख पा रहे हो कि मैं अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन पे आ चुका हूं। दोस्तों यहाँ पे मैंने जो सिग्नल एप्लीकेशन डाउनलोड किया है मैं तुरंत इसे ओपन कर रहा हूँ। ओपन जैसे ही करोगे दोस्तों आपको सामने यहाँ पे कुछ इस तरह का लुक दिखता है। देख सकते हो दोस्तों कितना दमदार और पावरफुल लुक दिख रहा है। आपको यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करना है। इसके बाद से दोस्तों आपको यहाँ पे कंटिन्यू पे फिर से क्लिक करना है। इसके बाद आपको यहाँ पे कुछ परमिशंस मांगे जाएंगे, आपको अलाउ करना है। एक बार अलाउ करने के बाद दोस्तों आपको दोबारा से फिर से अलाउ करने हैं। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे अपना कंट्री सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद से आपको यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर डाल देना है, फिर नेक्स्ट पे क्लिक करना है। दोस्तों मेरे पास तुरंत एक ओटीपी आएगा, यानी कि दोस्तों यहाँ पे वेरीफाई करेगा। देख सकते हो कि ये बोल रहा है यहाँ पे भेज दिया हूँ ओटीपी और यहाँ पे वेरीफाई कर चुका है। दोस्तों यहाँ पे जस्ट थोड़ी देर में ये ओपन हो जाएगा। देख सकते हो दोस्तों यहाँ पे वेरीफाई हो चुका है, ओके भी हो चुका है। दोस्तों यहाँ पे आपको यहाँ पे आपकी सिक्योरिटी के लिए, वेरिफिकेशन के लिए आपको यहाँ पे चार अंकों का एक सिक्योरिटी पिन दर्ज करना है। यहाँ पे मैंने यहाँ पे फटाफट से चार अंकों वाला एक पिन डाल दिया। फिर से आपको यहाँ पे वेरीफाई करना है। देख सकते हो दोस्तों ये ओपन होने के बाद से इसका लुक कुछ इस तरह से दिखता है। सबसे पहले आपको यहाँ पे दोस्तों नीचे कैमरा और पेंसिल का आइकन दिखता है। पेंसिल के आइकन पे दोस्तों क्लिक करते हो तो आप यहाँ पे सर्च कर सकते हो, यानी कि दोस्तों आपके फ़ोन कॉन्टैक्ट के अंदर कौन सा बंदा इस एप्लीकेशन को यूज़ करता है, अगर उससे चैट वगैरह करना चाहते हो तो दोस्तों यहाँ पे सर्च कर सकते हो। दोस्तों मैं यहाँ पे एक बंदे को सर्च करता हूँ और यहाँ पे देख सकते हो इसका चैट ओपन हो चुका है। इसके बाद से दोस्तों आप यहाँ पे ऊपर ऐसे टैप करोगे तो इसका प्रोफाइल लोगो वगैरह देख सकते हो। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो कि यहाँ पे this person in your contact, यानी इसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे डिसअपियरिंग मैसेज है, अगर इसको अलाउ कर देते हो तो दोस्तों इसके पास अगर कोई सा भी चैट करते हो, मैसेज करते हो, यहाँ पे टाइम सेट कर दो कि इतने सेकंड पे आपका जो मैसेज है खुद ही अपने आप डिसअपियर हो जाएगा, यानी कि डिलीट हो जाएगा। बट दोस्तों यहाँ पे मैं अभी ऑफ ही रहने देता हूँ, मैं आपको सिर्फ दिखाने के लिए ये सब दिखाया था। और इसके बाद से दोस्तों अगर मान लो ये बंदा बार बार आपको परेशान कर रहा है, बार बार मैसेज कर रहा है, दोस्तों इसकी नोटिफिकेशन को आप म्यूट कर सकते हो। यहाँ पे कस्टम नोटिफिकेशन है, आप इसे ऑन ऑफ कर सकते हो। इसके चैट का जो कलर है वो आप अपनी मनपसंद यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हो। यहाँ पे दोस्तों अगर आप चाहो तो इसे ब्लॉक कर सकते हो। इसके बाद से दोस्तों अगर आप चाहो तो यहाँ से भी इसे वीडियो कॉल कर सकते हो, ऑडियो कॉल कर सकते हो। आपको ऊपर में यहाँ पे ऑप्शन दिख जाता है, यहाँ पे जैसे क्लिक करो कंटिन्यू पूछेगा, आपको यहाँ पे कंटिन्यू करना है। उसके पास कुछ परमिशन आपको यहाँ पे पूछे जाएंगे, अलाउ करने हैं। इसके बाद से दोस्तों आपका यहाँ पे वीडियो कॉल होने लगेगा। इसके बाद से दोस्तों मैं यहाँ पे बैक कर देता हूँ। बैक करने के बाद देख सकते हो दोस्तों ऊपर में भी आपको यहाँ पे ऑडियो और वीडियो कॉल का ऑप्शन मिलता है। नीचे आओगे दोस्तों आपको यहाँ पे सेम मैसेंजर की तरह से दोस्तों आपको यहाँ पे इमोजी बहुत सारे मिल जाते हैं। इसके बाद से दोस्तों आपको यहाँ पे बगल में कैमरा का ऑप्शन मिलता है। यहाँ पे आप अपनी डायरेक्ट किसी भी फोटो को क्लिक करके भेज सकते हो, यहाँ पे ऑडियो रिकॉर्ड करके भेज सकते हो। प्लस वाले आइकन पे क्लिक करते हो तो दोस्तों आपकी यहाँ पे गैलरी ओपन हो जाती है। यहाँ पे जी I F है, यहाँ पे फाइल मैनेजर के अंदर से अगर कुछ आपको भेजना है तो भेज सकते हो। अगर किसी कॉन्टैक्ट को यानी कि दोस्तों अगर किसी का नंबर भेजना है तो आप यहाँ से भेज सकते हो। बाकी दोस्तों कैसे चैट करते हैं सेम यहाँ पे इसी तरह से आप यहाँ पे चैट कर सकते हो, कुछ भी लिख के मैसेज कर सकते हो। और दोस्तों ये एंड टू एंड बिल्कुल इनक्रिप्टेड है, यानी कि दोस्तों सिग्नल जो एप्लीकेशन है आपके किसी भी डेटा को कलेक्ट नहीं करता है। इसके बाद से दोस्तों आपको यहाँ पे ऊपर में थ्री डॉट मिलता है। तो आपने दोस्तों इस बंदे से जितनी भी चैटिंग की है आपको इसके अंदर यहाँ पे मीडिया मिल जाता है, फाइल मिल जाता है, ऑडियो मिल जाता है। आल के अंदर जाओगे तो सब कुछ मिल जाएगा। फिर से अगर आप यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक करते हो तो यहाँ पे कन्वर्सेशन सेटिंग है दोस्तों, आपको यहाँ पे जो मैंने आपको चीज़ें बताया वो आपको यहीं पे दिख जाता है। इसके बाद से दोस्तों यहाँ पे सबसे जो अच्छी चीज़ है दोस्तों व्यू सेफ्टी नंबर, यहाँ पे आपको यहाँ पे ये सेफ्टी नंबर है, यहाँ पे वेरीफाई कर सकते हो आप इसे चाहो तो। इसके बाद से दोस्तों मैं आप लोगों को और भी चीज़ें बताने वाला हूँ। इसके बाद से दोस्तों आप यहाँ पे बैक करोगे, आप चाहो तो इसे बैक करके इसके बाद से दोस्तों फिर यहाँ पे क्लिक करने हैं। इसके यहाँ पे सर्च कर सकते हो बंदे को, यानी कि दोस्तों कुछ भी सर्च कर सकते हो। यहाँ पे ऐड होम स्क्रीन है, इस बंदे को होम स्क्रीन पे ऐड कर सकते हो। यहाँ पे रीसेट सिक्योर सीजन, यहाँ पे रीसेट कर सकते हो जो सिक्योर सीजन है यहाँ पे इसको। इसके बाद दोस्तों इसकी नोटिफिकेशन को म्यूट कर सकते हो। इसके बाद से दोस्तों अब ये हो गया इस बंदे का सारा, यानी कि दोस्तों वेरीफाई जो मैंने आपको करके दिखाया है दोस्तों, यानी कि दोस्तों आपको ये लगेगा कि हाँ ये बंदा जो है वेरीफाइड। यानी कि दोस्तों बहुत सारी ऐसी चैट होती है दोस्तों जिनको आप जानते नहीं हो और अनजान नंबर मैसेज कर लेता है तो आपको तुरंत पता चल जाता है कि ये बंदा वेरीफाइड नहीं है। तो दोस्तों ये अच्छी चीज़ है इस, इसके बाद से दोस्तों अगर आप फिर से यहाँ पे अपने प्रोफाइल के ऊपर क्लिक करते हो, जो सिग्नल लिखा है इसके बगल में आपका प्रोफाइल है, यहाँ पे क्लिक करते हो तो दोस्तों बहुत सारी सेटिंग मिल जाती है। आप यहाँ से दोस्तों आपको दिख जाता है एक नंबर पे S M S and M M S, यानी कि दोस्तों आप यहाँ पे डिफ़ॉल्ट रूप में इसे सेलेक्ट कर सकते हो। इसके बाद से दोस्तों यहाँ पे S M S delivery report है, यहाँ पे वाई फाई कॉलिंग, यहाँ पे कम्प्लीटिव मोड है, यहाँ पे आप इसे ऑन भी कर सकते हो। इसके बाद से दोस्तों आपको यहाँ पे प्राइवेसी के अंदर जाओगे तो बहुत सारी चीज़ें मिल जाती है। दोस्तों आप यहाँ पे चाहो तो इसकी स्क्रीन को लॉक कर सकते हो। इसके बाद से दोस्तों यानी कि दोस्तों ये चीज़ ऐसी है दोस्तों जो यहाँ पे अगर लॉक कर देते हो तो ये काफ़ी ज़्यादा आपको फ़ायदेमंद होती है दोस्तों। इसके बाद आपको यहाँ पे स्क्रीन सिक्योरिटी मिल जाता है। इसके बाद उससे दोस्तों आपको यहाँ पे इनकॉग्निटो कीबोर्ड मिल जाता है। आपको यहाँ पे ऑलवेज रिले कॉल्स मिल जाता है, रीड रिसिप्ट मिल जाता है। अगर आप इसे ऑन कर देते हो तो दोस्तों आपका जो भी कोई मैसेज है यानी कि ब्लू टिक नहीं लगता है। इसके बाद से दोस्तों आपको यहाँ पे टाइपिंग इंडिकेटर है। इसके बाद आपको जनरेट लिंक प्रीव्यू है। यहाँ पे दोस्तों जितने भी आपने यूजर को ब्लॉक किए रहेंगे आपको यहाँ पे दिख जाता है।
इसके बाद से दोस्तों आप यहाँ पे नीचे आते हो तो आपको यहाँ पे डिस्प्ले इंडिकेटर मैंने आपको ये बताया। इसके बाद से दोस्तों आपको अलाउ फ्रॉम एनीवेयर, यहाँ पे दोस्तों यहाँ पे साफ साफ लिखा है, अगर आप इसे इनेबल कर देते हो तो दोस्तों आपकी प्रोफाइल को आपकी बिना इजाज़त के बंदा यहाँ से कोई शेयर नहीं कर सकता। इसके बाद से दोस्तों आपको यहाँ पे सिंगल पिन का ऑप्शन मिलता है, पिन रिमाइंडर का ऑप्शन मिलता है, रजिस्ट्रेशन लॉक का ऑप्शन मिलता है। इसके बाद से दोस्तों मैंने इसे बैक कर दिया है, पे नीचे अपीयरेंस का ऑप्शन मिलता है। दोस्तों यहाँ पे थीम को चेंज कर सकते हो, यहाँ पे लाइट डार्क वगैरह कर सकते हो। आपको यहाँ पे बहुत सारी लैंग्वेज है, यहाँ पे अपनी मनपसंद लैंग्वेज को सिलेक्ट कर सकते हो। इसके बाद से दोस्तों आपको यहाँ पे नीचे चैट एंड मीडिया का ऑप्शन मिलता है। यहाँ पे दोस्तों देख सकते हो कि when using mobile data, यानी कि दोस्तों आप इसे ओपन करते हो तो यहाँ पे आप यहाँ पे सारे जैसे कि व्हाट्सअप में होता था आप यहाँ पे अलाउ कर देना, यानी सब पे क्लिक कर देना। इसके बाद से दोस्तों when using wifi calling, यानी कि दोस्तों ये मैंने जो बता रहा है कि अगर वाईफाई कॉलिंग पे इसे सेट कर देते हो तो अगर कोई सा भी चीज़ आता है तो आप इसे डाउनलोड वगैरह कर सकते हो। इसके बाद when roaming, तो ये इसके बाद से दोस्तों रोमिंग में हो तो भी आप यहाँ से सारी चैट जो है आपको यहाँ पे अलाउ कर देते हो, अगर ओके लगा देते हो तो दिख जाता है। इसके बाद से दोस्तों आपको यहाँ पे चैट का ऑप्शन मिलता है, आप अपनी मैसेज फंड साइज को यहाँ पे नॉर्मल रख सकते हो, लार्ज रख सकते हो, आप यहाँ पे छोटा बड़ा जैसा मर्जी वैसा कर सकते हो। इसके बाद से दोस्तों आपको यहाँ पे शो इनविटेशन प्रॉम्प्ट्स का ऑप्शन मिलता है। इसके बाद से आपको यूज इमोजी सिस्टम का ऑप्शन मिलता है। इसके बाद से दोस्तों आपको यहाँ पे नीचे इंटर की सेंड्स का ऑप्शन मिलता है और नीचे आपको चैट बैकअप, अगर मान लो दोस्तों आपको यहाँ पे किसी चैट का बैकअप वगैरह लेना है तो आप यहाँ से ले सकते हो। इसके बाद से दोस्तों आपको यहाँ पे नीचे लिंक डिवाइस का ऑप्शन मिलता है, अगर आप चाहो तो इसे अपनी दूसरी डिवाइस के साथ लिंक कर सकते हो। नीचे आपको हेल्प का ऑप्शन मिलता है, नीचे एडवांस का ऑप्शन मिलता है, आप यहाँ पे आपके नंबर देखने को मिल जाते हैं। इसके बाद से दोस्तों आपको यहाँ पे एडवांस पिन का ऑप्शन मिल जाता है। बाकी अगर आप अपना यहाँ पे अकाउंट को डिलीट करना चाहते हो तो डिलीट कर सकते हो। इसके बाद से दोस्तों आपको यहाँ पे ऊपर सर्च बार का ऑप्शन मिलता है, आपको थ्री लाइन का ऑप्शन मिलता है। दोस्तों अगर आप यहाँ पे कोई ग्रुप अगर बनाना चाहते हो तो दोस्तों आपको यहाँ पे ग्रुप पे क्लिक करना है और दोस्तों यहाँ पे किसी बंदे को सिलेक्ट करना है, यानी कि जितने भी बंदे हैं दोस्तों उनको यहाँ पे टैप करते जाओगे वो बंदे सारे आपके ग्रुप के अंदर सेलेक्ट हो जाएंगे। इसके बाद से दोस्तों आपको यहाँ पे ग्रुप का नाम दे देना है और इसके बाद से आपको यहाँ पे फ़ोटो लगा देनी है, आपका ग्रुप बन के रेडी हो जाएगा। इसके बाद से दोस्तों आपको यहाँ पे मार्क ऑल रीड का ऑप्शन मिलता है। इसके बाद से आपको यहाँ पे नीचे इनवाइट फ्रेंड्स का ऑप्शन मिलता है। इसके बाद से दोस्तों अगर आप लोगों ने इस वीडियो को बिना स्किप के अगर पूरा देख लिया होगा तो आप लोग अच्छे से समझ गए होंगे, क्योंकि दोस्तों मैंने इस एप्लीकेशन के अंदर जो भी ज़रूरत की चीज़ें हैं, जो भी जानकारियाँ हैं, मैंने इस वीडियो के अंदर आप लोगों को बता दिया है।
तो दोस्तों ये थी signal private messenger application के बारे में जो भी चीज़ें मैंने आप लोगों के साथ शेयर की। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को जो मैंने इस वीडियो में जो जानकारी दिया पसंद आई तो प्लीज़ लाइक करना, कमेंट करना, दोस्तों इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। दोस्तों मैं हमेशा अपने चैनल पर इसी तरह से नॉलेजफुल वीडियो लेके आते रहता हूँ। दोस्तों मैं मुलाकात करता हूँ आप लोगों से किसी नए इंटरेस्टिंग नॉलेजफुल वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।